Hey, so hello everyone, this is Aakash Kandoi and I hope every one of you is doing absolutely amazing. तो आप सबको पता है सर आखिरी एक महीना बाकी है। सर ये बार बार रिमाइंड करा के डराते क्यों? डरा नहीं रहा हूं, बता रहा हूं, क्योंकि आखिरी एक महीना आप भी, भी आपके लिए गेम चेंजर हो सकता है। तो इस आखिरी एक महीने में हमको कौन सी कौन सी प्यारी प्यारी बातें ध्यान रखने वाली है वो आपको फटाफट से मैं बता दूंगा। बट वो सब बताने के पहले अगर इस चैनल से थोड़ी सी हेल्प मिलती है ना तो सब्सक्राइब जरूर करना, राइट। उसके अलावा लाइक टारगेट रखूं 500 कर देना, ठीक है। चलो अब मेरी बात फटाफट से सुनना, मैं कुछ पॉइंटर्स लिख के पहले आपको बता दूंगा फटाफट से। आखिरी का एक महीना बाकी है, try to keep it simple. इससे मेरा मतलब क्या है, don't try to complicate things कि मैं ये भी कर लूँ, वो भी कर लूँ, ऐसा भी कर लूँ, वैसा भी कर लूँ। नहीं, ये रिवीजन का समय है, तो जो आपने पहली बार पढ़ा है आपको उतना रिवाइज करना है। अब कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो कहेंगे सर मेरा पुराना पढ़ना भी, कुछ नया पढ़ना भी बाकी है मेरा, है ना, तो अगर नया पढ़ना बाकी है तो क्या करूं सर, मैं नया पढ़ूं कि रिवाइज करूं? देखो आखिरी के एक महीने में मुझे ऐसा लगता है ज्यादा फोकस रिवीजन पे होना चाहिए। बट हाँ, कभी-कभी होता है कि कुछ सब्जेक्ट मेरा थोड़ा सा पेंडिंग है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप जो आपको सुबह उठने के बाद का 3 घंटा है उतना 3 घंटा आप दे सकते हो नया कंटेंट पढ़ने के लिए। वो नया कंटेंट आपका किसी सब्जेक्ट का आरटीपी भी हो सकता है, किसी सब्जेक्ट का नया चैप्टर भी हो सकता है, जो भी हो सकता है। आप उस 3 घंटे के अंदर फिटिंग करना जो भी नया कंटेंट पढ़ना है, लेकिन बाकी जो पूरे दिन का आपका 9 घंटा है उसमें आप बस और बस उसी पे फोकस करोगे, वो है रिवीजन, बराबर। तो ध्यान रखना पहली चीज। सेकंड चीज, रिवीजन के अंदर भी सारे क्वेश्चन सारे कंसेप्ट मत करते बैठना, है ना। जो आपने पहली बार में चीजों को मार्क किया होगा, है ना, जब पहली बार पढ़ा या इसके पहले रिवीजन किया, जो भी किया, आपने चीजों को मार्क किया होगा ना। जैसे फॉर एग्जांपल fr की बात करता है, fr में जब आपने क्लास वगैरह की थी, आपको मैंने बताया था ना कौन से क्वेश्चन रिवीजन में लेकर जाने, वो क्वेश्चन की ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिस करनी है अपने को, ठीक है। ये नहीं कि अपने को बहुत टेम्पटेशन होता है एज अ स्टूडेंट कि ये भी देख लूँ क्या, ये भी देख लूँ क्या। देखो अपनी मार्किंग के ऊपर भरोसा रखना, क्योंकि अगर सब कवर करने जाओगे तो टाइम ज़्यादा लग जाएगा। ऑफकोर्स जितना कवर करोगे उतना अच्छा है, लेकिन अपने को सिर्फ कवर करना इंपॉर्टेंट नहीं है, गिवन टाइम में कवर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप जितने भी डेज अलॉट करोगे उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को, उसमें कंप्लीट करने के लिए आपको उतना ही टाइम देना जितना रिक्वायर्ड है, और उतने ही सम्स करना जो आपने पहली बार में मार्क किए हैं, अपनी मार्किंग को भरोसा रखना, ठीक है। उसके अलावा आरटीपी जो भी आपके रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट की होगी, काफी बच्चे पता है क्या करते हैं, आरटीपी अभी नहीं करते, बोलते हैं हम आरटीपी एग्जाम के 1.5 दिन पहले करेंगे। ऐसा मत करना भाई, वो 1.5 दिन पहले नया पढ़ने का स्टंट नहीं मारने का। अभी ये महीने में जो भी सब्जेक्ट का रिवीजन करोगे उसके साथ हाथों हाथ आरटीपीज करते हुए चलो। मेरे को ऐसा लगता है एटलीस्ट 2 से 3 अटेम्प्ट की आरटीपी करना बेनिफिशियल होता है, तो उतना कर लेना। Sir what about mock test, मैं fr स्पेसिफिक बात करूँ तो fr में मॉक टेस्ट के क्वेश्चन रिपीटेटिव है, तो बाई चांस अगर आपका मॉक टेस्ट पेपर देखना रह भी गया तो भी चल जाएगा, लेकिन आरटीपी जरूर देख लेना, ठीक है। उसके अलावा हाँ एक और चीज मॉक टेस्ट से याद आया, काफी बच्चे ये भी पूछते हैं सर मॉक टेस्ट देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। देखो देना तो चाहिए, है ना, लेकिन आपको ये देखना है कि आपके पास समय कितना बचा है। देखो मैं एकदम प्रैक्टिकल बातें करूंगा, ऐसा नहीं कि मेरे बोलने से, अगर मेरा बोलना कितना आसान है कि ये भी कर लेना वो भी कर लेना ऐसा कर लेना वैसा कर लेना, लेकिन आपको ये देखना है कि आपके पास जितना टाइम अवेलेबल है उसमें आपका मॉक टेस्ट देना फिट इन हो रहा है क्या।
हंड्रेड परसेंट देना चाहिए। लेकिन काफ़ी कभी कभी क्या होता है, जैसे मैं ऑनेस्टली बोलता हूँ, मैंने अपने ca final के पहले एक भी मॉक टेस्ट नहीं दिया था, ठीक है, क्योंकि मैं कभी भी एग्जाम में ना मुझे एक चीज़ पता है कि मेरा सिचुएशन कैसा भी हो, मैं पैनिक नहीं करूंगा, है ना, मैं ठंडा दिमाग से मैं ठंडे एकदम ठंडा ठंडा पानी पी के काम चला लूंगा अपना काम, ठीक है, मतलब एग्जाम के अंदर। तो मेरे को मॉक टेस्ट बेसिकली क्यों होता था कि आप एग्जाम एनवायरनमेंट में बैठो, वो एग्जाम की फीलिंग एक्सपीरियंस करो, जो आपके वीक टॉपिक्स है उसको देखो। अब मेरे पास टू बी वेरी ऑनेस्ट जब मैं पढ़ाई कर रहा था मेरे पास समय नहीं था उतना, है ना, मेरा रिवीजन चल रहा था, तो मेरे पास ये ऑप्शन था कि या तो मैं मॉक टेस्ट दे दूं या फिर मैं रिवाइज कर लूं। तो I preferred doing that extra revision over the mock test, right. But again मैं ये नहीं कहूंगा कि ये चीज़ आपके लिए हर सबके लिए वर्क कर जाएगी, डिपेंड्स। आप अगर ऐसे इंडिविजुअल हो जिसको एग्जाम में थोड़ा पैनिक ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है तो yes you should prefer then in that case mock test. तो कैसा करने का, सपोज आपने इस आ, महीने में किसी सब्जेक्ट को आपने चार या फोर पॉइंट फाइव डेज दिया, तो four point five days for example दिया है, तो आप फोर डेज रिवाइज करना और जो पॉइंट फाइव डेज है उसमें आप मॉक टेस्ट देके अपने मॉक टेस्ट को खुद इवैल्यूएट करना, मेरे को ऐसा लगता है। तो it depends from individual to individual की मॉक टेस्ट देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। मेरे को लगता है सबको देना चाहिए, लेकिन अगर एकदम ही टाइम का कंस्ट्रेंट है, पोर्शन कंप्लीट करने के बाद है, तो उस केस में आप पोर्शन एटलीस्ट कंप्लीट कर लेना, ठीक है। अम, उसके अलावा आखिरी थर्टी डेज में पैनिक वगैरह मत करना, अपना पढ़ाई करते हुए चलो, ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, उसका इतना हो गया मेरा इतना हो गया, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आप गिवन टाइम में जो बेस्ट कर सकते हो उतना अचीव करने का ट्राई करना। एक आधा घंटा या आधा दिन खराब भी हो जाए तो भी उसको लेकर पूरा हफ्ता भर गाना मत गाना, हो गया हो गया भाई, इंसान है, गलतियां होती है, हम तो गलतियों के पुतले, ये बोल के अपने आप को फॉरगिव कर देना और आगे बढ़ जाना फटाफट से, ठीक है। तो बस पढ़ते हुए चलो, आगे बढ़ते हुए चलो, आराम से हो जाएगा, चिंता आपको करने की जरूरत नहीं है। ये एक महीना बस मेहनत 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 करने पे फोकस करना और प्लान करके रखना चीज़ों को कि आप कौन सी चीज़ें कब पढ़ने वाले हो। वो प्लान का अगर सेवेंटी एट्टी नाइन्टी परसेंट भी अचीव कर लेते हो, it is more than sufficient, ठीक है। टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, चिल करो, ओके। उसके अलावा fr को लेकर लास्ट एक महीने में जो भी मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें डालूंगा वो मेरे Telegram पे डालूंगा, उसको आप ज्वाइन कर लेना। वीडियो पसंद आए लाइक जरूर करना और कमेंट करके जाना कि आखिरी तीस थर्टी डेज में आग लगा देंगे, ऐसा बोलता ना, आग लगा दिया सर, आग लगा दो, बहुत कह देना आग लगा देंगे सर, ठीक है। So wish you all the best for exams for last month, please keep working hard, I hope God bless you and yes आप श्योरली निकल जाओगे अगर आप अच्छे से मेहनत करोगे, ठीक है। Thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.